यहाँ पर टाई रहा है। एवरेज स्कोर की बात की जाए दोस्तों एक सौ पैंसठ रन का आपको यहाँ एवरेज स्कोर मिलेगा और पिछला जो मैच हुआ इस ग्राउंड पर वहाँ पर थोड़ा हाई स्कोरिंग मैच रहा दोस्तों। बात कर ले हाईएस्ट स्कोर यहाँ चेन्नई ने बनाया था, लोएस्ट स्कोर आरसीबी ने। और स्कोरिंग पैटर्न आप लोग यहाँ देख सकते हैं कि 150 के नीचे 28 बार, 150 से 170 के बीच में 28 बार, 170 190 के बीच में 13 बार और दोस्तों 190 के प्लस भी यहाँ पर 15 बार स्कोर जा चुका है। बात कर लेते हैं लास्ट के पांच मैचेस की यहाँ पर मतलब स्टैट्स की। तो लास्ट के पांच मैच में दोस्तों चार मैच जो टीम पहले बैटिंग की है वो जीती है और केवल एक ही टीम दोस्तों यहाँ पर चेस करते समय जीती थी, जो कि पहला मुकाबला इस ग्राउंड पर खेला गया था। बात कर ले रिसेंट के दो मैचेस दो दोस्तों इसी आईपीएल में खेले गए हैं। तो कोलकाता यहाँ पर जो पिछला मुकाबला है इस ग्राउंड पर हार मतलब जीत कर आ रही है दस रनों से और आरसीबी दोस्तों यहाँ पर जो खेली थी मुकाबला दो विकेट से जीत कर आ रही है। और ये सब दोस्तों तीनों के तीनों दो हज़ार उन्नीस का मैचेस हैं। बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर दोनों के दोनों मैच खेले गए हैं अभी हाल ही में, उसका यहाँ पर रिकॉर्ड्स दो तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि दो मैच में दोस्तों यहाँ पर पंद्रह विकेट लिए फास्ट बॉलर और सात विकेट स्पिन बॉलर। तो आपको दोस्तों यहाँ पर अपने टीम में दो स्पिन बॉलर को जरूर रखिएगा और बाकी दोस्तों फास्ट बॉलर पर ज़्यादा फोकस रखिएगा, क्योंकि फास्ट बॉलर को इस मैच पर मतलब यहाँ पर आपको अच्छी खासी फास्ट बॉलर विकेट ले रहे हैं। और ये दोस्तों जो मतलब स्टैट्स है, ये दो मैच यहाँ पर खेले गए हैं, जो मैच खेला गया था पहला मैच और तीसरा मैच उसकी स्टैट्स है। बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर हेड टू हेड कंपैरिजन की। उससे पहले आपको मैं यहाँ पर यह बता दूं कि जो पहला मैच हुआ दोस्तों आरसीबी मुंबई का, इसी ग्राउंड पर खेला गया था, जहां पर दोस्तों मुंबई इंडियंस इस ग्राउंड पर हार करा रही है। और केकेआर दोस्तों जो यहाँ पर तीसरा मैच खेला गया था तो केकेआर यहाँ पर जीत कर आ रही है। तो यहाँ पर मतलब एक तरह से ये कह सकते हैं कि केकेआर यहाँ पर थोड़ा सा मतलब स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि पिछला मुकाबला इस ग्राउंड पर जीत कर आ रही है। हेड टू हेड कंपेरिजन की बात कर ले तो यहाँ पर आप लोग देखिएगा केकेआर कितनी वीक है दोस्तों। यहाँ पर सत्ताईस मैच खेले गए हैं, जिसमें से केकेआर केवल छः ही मैच जीतने पाई है और मुंबई इंडियंस दोस्तों इक्कीस मैच जीती है। तो यहाँ पर आप लोग कह सकते हैं कि वन साइडेड दोस्तों मुंबई मुंबई इंडियंस जीतती है। और लास्ट के दो सीजन की बात किया दोस्तों, चार मैच में तीन मैच यहाँ पर मुंबई इंडियंस जीती है। तो यहाँ पर मुंबई इंडियंस का पकड़ा बहुत ही भारी है केकेआर के ऊपर। देखने वाली बात यह रहेगी कि दोस्तों कौन सा मुकाबला मतलब कौन सी टीम ये मुकाबला जीती है, आप कमेंट करके बता सकते हैं। और सबसे ज़रूरी बात, आप लोग टेलीग्राम चैनल पर जल्द से जल्द ऐड हो जाए, फाइनल अपडेट्स आपको वहीं पर मिलेंगे। और दोस्तों चैनल को जरूर कर लीजिएगा सब्सक्राइब, और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर कीजिएगा। बात कर लेते हैं जो पिछला दोनों मतलब पिछले सीजन में दो मैच हुए थे दोस्तों दोनों टीमों के बीच, उसकी स्टैट्स के ऊपर। तो यहाँ पर मैं मेन मेन प्लेयर्स के ऊपर आपको केवल यहाँ पर फोकस करूंगा। सबसे मेन प्लेयर रहेंगे दोस्तों रोहित शर्मा, क्योंकि दोस्तों केकेआर के खिलाफ रोहित शर्मा का अच्छा रिकॉर्ड रहा है। और Quinton de Kock, Quinton de Kock की बात करें दोस्तों, देखने वाली बात यह रही कि क्विंटन डिकॉक खेलते हैं यहाँ क्रिस लिन, क्योंकि क्रिस लिन पिछले मैच में अच्छे फॉर्म में दिखे थे, फोर्टी नाइन रन स्कोर की किए थे। बात कर ले कोलकाता की तरफ से दोस्तों, कोई भी प्लेयर यहाँ पर मुंबई के खिलाफ मतलब अच्छा फॉर्म में नहीं रहता है। आप लोग देख ही सकते हैं कि मतलब कोई भी प्लेयर यहाँ पर 50 प्लस स्कोर नहीं किया है, ना ही दोस्तों 40 प्लस स्कोर किया है मुंबई के खिलाफ। तो लेकिन यहाँ पर बात कर ले नीतीश राणा जो पिछले मैच में अच्छे फॉर्म में थे और राहुल त्रिपाठी, तो हम लोग उन्हीं पर ज़्यादा फोकस करना है। बात कर ले तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि मुंबई का जो बॉलर्स है बहुत ही अच्छी मतलब फॉर्म में रहते हैं यहाँ पर Kolkata Knight Riders के खिलाफ, और कोलकाता का बॉलर्स कुछ खास यहाँ करने नहीं पाए। बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर दोनों दोनों दो मैच खेले गए थे पिछले सीजन, उसकी यहाँ पर पेस वर्सेस स्पिन के रिकॉर्ड्स, तो जो फास्ट बॉलर चौदह विकेट लिए थे और स्पिन बॉलर छः विकेट पिछले सीजन। बात कर लेते हैं उसके बाद यहाँ पर क्या रहेगी Playing11 Kolkata Knight Riders की, तो यहाँ पर मुझे जहाँ तक लगता है कि सेम रहेगी Playing11, क्योंकि पिछला मैच अच्छी तरीके से जीत कर आ रही है और हो सके दोस्तों कुलदीप यादव को खिलाया जाए हरभजन सिंह के जगह पर, ये चांसेस बहुत ही कम है दोस्तों। उसके बाद बात कर लेते हैं यहाँ पर प्रीवियस मैचेस के स्टैट्स की, तो जो दोस्तों इसी सीजन खेला गया था, इसी सीजन का कहने का मतलब दोस्तों जो तीसरा मैच हुआ हैदराबाद के खिलाफ जहां पर जीत करा रही है उसकी स्टैट्स है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि राहुल त्रिपाठी तिरपन रन बनाए थे, नीतीश राणा अस्सी रन। अब बाकी कोई भी प्लेयर्स दोस्तों यहाँ पर कोलकाता की तरफ से फॉर्म में नहीं था, केवल दिनेश दिनेश कार्तिक को छोड़कर, जो कि लास्ट में थोड़ा बहुत अच्छा खेले थे। बात करें बॉलिंग सेक्शन से तो प्रसिद्ध कृष्णा दो विकेट चटकाए थे, साकिब अली हसन एक विकेट, एंड्रू रसल एक विकेट और पैट कमिंस एक विकेट। और दोस्तों हरभजन सिंह कम ही ओवर किए थे और एक विकेट इनको मिला नहीं था, तो हो सका यहाँ पर कुलदीप यादव खिलाया जाए इनकी जगह पर, लेकिन चांसेस कम ही हैं। बात कर लेते हैं दोस्तों पिछले सीजन के रिकॉर्ड्स, तो यहाँ पर ज़्यादा कुछ हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे। यहाँ पर शुभमन गिल आपको पता है कि हाईएस्ट स्कोरर हैं, फिर मॉर्गन, फिर नीतीश राणा, फिर राहुल त्रिपाठी। ये दोस्तों आपको पता है क्योंकि एक वीडियो मैंने आपको बता दिया है। और यहाँ से दोस्तों हाईएस्ट विकेट टेकर वरुण चक्रवर्ती हैं, फिर पैट कमिंस। तो वरुण चक्रवर्ती पर आपको ज़्यादा फोकस रखना है क्योंकि जो आपको पता है कि अच्छी बॉलिंग करते हैं, और पैट कमिंस क्योंकि आपको इनको ग्रैंड लीग में लेना ही लेना है, स्मॉल लीग में आप जरूर लीजिएगा वरुण चक्रवर्ती को। जहाँ तक मुझे लग रहा है कि स्मॉल लीग में ज़्यादा कोई लेंगे नहीं, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। अब बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर मुंबई इंडियंस की क्या रहेगी Playing11, तो जहाँ पर कंफ्यूजन हो रहा है दूसरे नंबर पर लेकर क्विंटन डिकॉक खेलेंगे या क्रिस लिन, तो दोनों में से कोई भी खेलेगा दोस्तों, दोनों को आपको लेना ही है। मान लीजिए क्विंटन डिकॉक खेलेंगे तो आप इनको लीजिएगा, नहीं तो क्रिस लिन तो को लेना ही है। और यहाँ से रोहित शर्मा को ओपनिंग करते हुए दिखेंगे, बाकी जो Playing11 सेम ही रहेगी क्योंकि आपको पता है कि मुंबई इंडियंस हारे चाहे जीते, इन पर मतलब कंसिस्टेंसी रहता है, कोई भी प्लेयर मतलब सब पर सब पर भरोसा जताते हैं और अपने प्लेयर को दोस्तों बैक करते हैं। बात कर ले प्रीवियस कुछ मैचेस के रिकॉर्ड, तो दोस्तों जो पिछला मैच हुआ था पहला मैच आरसीबी के खिलाफ हार करा रही है, उसमें दोस्तों रोहित शर्मा उन्नीस रन बनाए थे और आपको पता है कि केकेआर के खिलाफ रोहित शर्मा का अच्छा रिकॉर्ड है, तो आप इनको कैप्टन बना सकते हैं इस मुकाबले के लिए, स्मॉल लीग के लिए। क्रिस लिन यहाँ पर 49 रन बनाए थे, सूर्य कुमार यादव इकतीस रन, ईशान किशन अट्ठाईस रन। तो टॉप ऑर्डर के जो चार बैट्समैन थे दोस्तों ठीक ही ठाक स्कोर किए थे, मतलब कि आप लोग देख सकते हैं कि बीस प्लस स्कोर कर ही दिए थे। और बॉलिंग सेक्शन से बात करें जसप्रीत बुमराह दो विकेट, यहाँ से मार्कस जेन जेनसेन दो विकेट और यहाँ से कुणाल पांड्या एक विकेट और ट्रेंट बोल्ट एक विकेट। तो यहाँ से मैं आपको बताऊँ कुणाल पांड्या दोस्तों अच्छा खासा पॉइंट्स दिलाए थे पिछले मैच में, और लेकिन इनको अभी बहुत लोग इग्नोर कर रहे हैं, तो आप इनको ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों। वाइस कैप्टन इनको बना सकते हैं क्योंकि अगर टॉप ऑर्डर नाकाम रहती है तो फिर कुणाल पांड्या को जल्दी भेजा जा सकता है बैटिंग करने के लिए। फिर बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर कुछ टी ट्वेंटी मैचेस खेले गए थे जो इंग्लैंड के खिलाफ, तो वहाँ पर दोस्तों ईशान किशन और सूर्य कुमार यादव तो अच्छे फॉर्म में थे, लेकिन आईपीएल में पिछले मैच में ठीक ही ठाक फॉर्म में दिखे थे, लेकिन अपनी पारी को लंबी नहीं करने पाए थे। बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो हार्दिक पांड्या पाँच मैच में तीन विकेट लिए थे और राहुल चहर दो विकेट। और जहाँ तक मुझे लग रहा है पिछले मैच में हार्दिक पांड्या बॉलिंग नहीं किए थे, तो पता नहीं क्यों नहीं किए थे। इस मैच में हो सके दोस्तों हार्दिक पांड्या बॉलिंग करें।
अब बात कर लेते हैं पिछले सीजन की बैटिंग स्टैट्स की। तो आपको पता है कि ईशान किशन सबसे ज़्यादा रन बनाए थे, फिर क्विंटन डिकॉक, फिर सूर्य कुमार यादव, रोहित शर्मा। तो ये सारी आपको नॉलेज मतलब पता होगी, तो यहाँ पर ज़्यादा मैं टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। जसप्रीत बुमराह सत्ताईस विकेट और ट्रेंट बोल्ट, तो इन दो बॉलर्स को तो आपको अपनी टीम में रखना है दोस्तों, क्योंकि जब भी ये विकेट लेंगे दोस्तों दो या तीन विकेट ईजिली ले लेंगे। भले ही दोस्तों नहीं लिए हों पिछले मैच में ट्रेंट बोल्ट विकेट, लेकिन जब भी लेंगे दोस्तों दो या तीन विकेट ले लेंगे तो ज़्यादा पॉइंट का डिफरेंस हो जाएगा, तो आप लोग ईजिली मतलब हार जाइएगा। तो इन पर ज़्यादा आपको फोकस रखना है स्मॉल लीग की टीम में। की प्लेयर्स की बात करें कोलकाता की तरफ से नीतीश राणा, राहुल त्रिपाठी, एंड्रे रसल, प्रसिद्ध कृष्णा, ये चार ऐसे प्लेयर्स हैं जो कि पिछले मैच में अच्छे फॉर्म में थे। और एंड्रे रसल आपको पता है कि डेथ ओवर में बॉलिंग करेंगे तो इनको जाहिर सी बात है विकेट मिलेगा ही। और बैटिंग में दोस्तों पहले आ जाते हैं बैटिंग करने, अगर ओवर बचे रहते हैं तो। मुंबई इंडियंस की बात करें रोहित शर्मा, क्रिस लिन, जसप्रीत बुमराह और मार्कस जेनसन, ये रहेंगे दोस्तों चार की प्लेयर्स। तो अब बात कर लेते हैं टीम्स के ऊपर। तो दोस्तों वो थी हमारी पूरी डिटेल एनालिसिस। जल्द से जल्द।